ससुराल की सरकार। कैंडिडेट का इलेक्शन में खड़े होना और हार जीत होना एक सामान्य सी बात है, लेकिन चुनाव के समय जो ये आपसी गर्मा गर्मी होती है, जिससे मधुर से मधुर संबंध भी खराब हो जाते हैं, उनके बारे में आपका क्या ख्याल है? आइए कहानी से समझते हैं।
अरे हिम्मत भी कैसे हुई तुम्हारी ये कहने की कि छोटी भाभी जीतेंगी? कान खोल कर सुन लो, जीतेगी तो बड़ी भाभी ही। तुम चाहे जितना भी हाथ पैर मार लो, लेकिन बड़ी भाभी को जीतने से कोई नहीं रोक सकता। और हाँ, एक बात और साफ कर दूं कि तुम भी अपना वोट बड़ी भाभी को ही दोगी। इतने सालों से बड़ी भाभी परिवार में है, तुम ही बताओ कभी मान सम्मान में कोई कमी की है उन्होंने? छोटी भाभी को आए अभी दिन ही कितने हुए हैं, चाबियों पर पहला अधिकार तो बड़ी भाभी का ही बनता है।
पहली बात तो ये है कि मैं अपना वोट किसी को भी दूं, आपको इस बात से कोई सरोकार नहीं होना चाहिए। आपको जिसे वोट देना है आप उसे दो, और मुझे जो ठीक लगेगा वो मैं करूंगी। मुझे सिखाने की कोई ज़रूरत नहीं है।
मैंने कहा ना तुम बड़ी भाभी को वोट दोगी, बस बात यहीं खत्म होती है। भूल गई तुम, पिछले साल जब मुझे बिजनेस में घाटा हुआ था और मैंने तुम्हारे छोटे भाई से मदद मांगी थी, तो ये तुम्हारी छोटी भाभी ही थी जिन्होंने पैसे ना देने के लिए छोटे भैया के कान भरे थे। लेकिन बड़ी भाभी, उन्होंने तो सामने से आकर हमारी मदद की। अरे किसी की अच्छाई को याद रखना सीखो। कल को घर की कमान बड़ी भाभी के हाथ में होगी ना, तो बुरे वक्त में काम आएगी वो तुम्हारे। तुम्हारी छोटी भाभी की तरह नहीं, सारा पैसा तिजोरी में रखकर चाबी अपनी कमर में लटका कर घूमेगी वो। पैसे पैसे के लिए पूरे परिवार को तरसा ना दिया उन्होंने तो मेरा नाम बदलकर चिराग से अनुराग रख देना।
फिजूल की बातें करते हो आप। आपने पैसे मांगे तो भाभी ने आपको पैसे देने से मना नहीं किया था। अरे उनका खुद का हाथ टाइट चल रहा था, नहीं थे उनके पास पैसे तो नहीं दे पाए। बड़े भैया सरकारी अफसर हैं, कुछ दिन पहले ही उनको बोनस मिला था, उनके पास पैसे थे इसलिए उन्होंने मदद कर दी। इसमें अच्छे बुरे होने जैसी कोई बात नहीं है। आप ना बातों का बतंगड़ बना रहे हो बस।
चिराग और चंदा दोनों इस बहस में लगे हुए थे कि तीन दिन बाद होने वाले मतदान में वो किसे वोट देंगे। खैर, बात बस इतनी सी होती तो कोई बात नहीं थी, लेकिन वास्तव में वे दोनों ही अपने अपने विचार एक दूसरे पर थोपना चाहते थे और अपनी पसंद के कैंडिडेट को ही जिताना चाहते थे। इसलिए एक दूसरे पर दबाव बना रहे थे कि उनकी पसंद के कैंडिडेट को ही वोट दे। बातचीत से शुरू हुआ ये सिलसिला जल्द ही बहस में बदला और कुछ ही देर में उनके बीच जोरदार झगड़ा हो गया।
अरे कभी कभी तो हमको लगता है एकदम जानवर से शादी कर लिए हम, इंसानियत नाम की कोई चीज ही नहीं है। छोटी छोटी बातों पर ऐसे राशन पानी लेकर चढ़ जाते हैं, ऐसा लगता है हम तुम्हारी पत्नी नहीं प्रॉपर्टी हैं जिसके ऊपर हमेशा धौंस दिखाते फिरते हो। मुझे नहीं रहना तुम्हारे साथ इस घर में, जा रही हूँ अपने मायके।
हाँ हाँ जाओ जाओ, ऐसी पत्नी का भी मुझे कोई अचार नहीं डालना जो मेरे कहने से एक काम ना कर सके। अरे हम भी बहुत अच्छे से जानते हैं तुम्हें। गली में घूम रहे कुत्ते की बात तो तुम मान सकती हो, लेकिन अपने पति की बात मानने में तुम्हारी नाक कट जाती है।
क्यों? हम ही हमेशा अपना प्यार क्यों साबित करें? औरत है इसलिए ना। नहीं, अब मुझे आपको कुछ भी साबित नहीं करना। आपको जो करना है, जो सोचना है सोचिए।
इतना कहकर ननद चंदा अपना बोरिया बिस्तरा पैक करके मायके चली जाती है। मायके पहुंचकर ननद चंदा जोर जोर से रोने लगती है। उसके रोने की आवाज़ सुनकर दोनों भाभियां दौड़ी दौड़ी वहां आती हैं।
भाभी, मैं ससुराल छोड़कर यहाँ आ गई हूँ। मुझे अब उनके पास वापस नहीं जाना। अब मैं यहीं रहूंगी। आप ही बताओ, क्या हम औरतें अपने जीवन के कोई भी फैसले खुद नहीं ले सकती?
अरे बाबा, क्यों नहीं ले सकती? बिल्कुल ले सकती हो। पढ़ी लिखी हो, समझदार हो, तुम्हें अपनी लाइफ के डिसीजन लेने के लिए किसी और का मुंह देखने की क्या जरूरत है? लेकिन हुआ क्या बाबा, पूरी बात तो बताओ।
भाभी, चेतन ना मुझ पर दबाव डाल रहे हैं कि मैं अपना वोट बड़ी भाभी को दूं। अब आप ही बताइए, मैं अपना वोट आपको दूं या बड़ी भाभी को? ये मेरा डिसीजन होना चाहिए ना। उनको क्या हक बनता है कि वो मुझ पर इस बात के लिए दबाव बनाए? जब मैंने उनका विरोध किया तो मुझसे लड़ने झगड़ने लगे। अब आखिर मैं भी कितना बर्दाश्त करती। अरे भाभी, थक गई हूँ मैं उनकी मनमानी से, इसीलिए मैं वो घर छोड़कर यहाँ आ गई। बस मैंने भी कह दिया, ज़्यादा बड़ी भाभी बड़ी भाभी करने की ज़रूरत ना है, छोटी भाभी किसी से कम नहीं है। मैंने ठीक किया ना भाभी?
अरे लेकिन इसमें लड़ने झगड़ने वाली कौन सी बात है? और सबसे बड़ी बात, तुम किसे वोट देने वाली हो ये बात किसी को भी क्यों बतानी है? मतदान हमेशा गुप्त होकर किया जाता है, शोर मचाकर नहीं। और मैं और बड़ी भाभी कोई दुश्मन थोड़ी ना है जो तुम लोग आपस में लड़ाई कर रहे हो। अरे बड़ी भाभी मेरी जिठानी है, मैं बहुत मान सम्मान करती हूँ उनका। हाँ वो अलग बात है कि हम दोनों इलेक्शन में खड़े हुए हैं और इस समय वो मेरी प्रतिद्वंदी है, लेकिन प्रतिद्वंदी होने का मतलब दुश्मन थोड़ी ना होता है। तुम भी ना बिना बात दामाद से लड़ झगड़ कर यहाँ चली आई। छोटी एकदम सही कह रही है। अरे दामाद जी ने ऐसी कौन सी बुरी बात कह दी? बस यही तो कह रहे थे ना कि वो मुझे सपोर्ट करते हैं और तुम्हें भी मुझे ही वोट देना चाहिए। अरे ठीक है ना, पति अपनी पत्नी पर थोड़ा बहुत अधिकार तो जमा ही लेता है, इसमें इतना लड़ना झगड़ना क्यों है? देखो मेरी बात मानो, तुम जैसी आई हो ना वैसे ही वापस लौट जाओ अपने घर। अपना घर क्यों बिगाड़ रही हो? हम दोनों में जो भी जीते, घर तुम्हारा क्यों टूटे भाई?
अरे भाभी, आप घर बिगड़ने की बात कर रही हो? मैं तो उस आदमी का मुंह तक ना देखूं। बड़े आए बात बात पर अपनी धौंस दिखाते हैं। आदमी है तो इसका मतलब मेरे सर पर बैठेंगे क्या? मुझे नहीं जाना वापस, मैं अपने कमरे में जा रही हूँ।
ननद के अपने कमरे में जाने के बाद अरे छोटी, ये क्या हो रहा है? मुझे तो ऐसा लग रहा है कि इस इलेक्शन के चक्कर में लेने के देने ना पड़ जाए। तुम समझ रही हो ना, ये चंदा अगर यहाँ रहेगी तो घर का क्या हाल होने वाला है। अरे अखाड़ा बन जाएगा हमारा घर। उसकी शादी हो गई तो ऐसा थोड़ी ना है कि ये सुधर गई है। याद है या नहीं शादी से पहले इसने क्या क्या तमाशा किया है?
अरे भाभी, सब याद है मुझे। खाने से लेकर पहनने तक हर बात में सौ नखरे करती थी ये चंदा। कभी ये बना कर दो, कभी वो बना कर खिलाओ। यहाँ ढंग से सफाई क्यों नहीं हुई, ये काम ऐसा क्यों है, वो काम ऐसा क्यों हुआ। सुनते सुनते कान पक जाते थे मेरे। ऊपर से माँ जी हर समय चंदा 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 करती रहती। उन्हें तो अपनी बेटी के आगे हम दिखाई नहीं देते। ये यहाँ रहेगी तो हमारा तो जीना ही दुश्वार हो जाएगा कसम से।
अरे छोटी, मुझे भी तो इसी बात की चिंता है। इलेक्शन के नाम पर हमारे घर में दंगे फसाद क्यों होने लग गए? ऐसा लग रहा है पूरा परिवार छोटी गैंग और बड़ी गैंग में बंट कर रह गया है। छोटी सी बात है कि माँ जी अब घर की सत्ता संभालते संभालते थक चुकी हैं, इसलिए वो अपनी चाबी हम में से किसी एक के हाथ में देना चाहती है। दोनों को बराबर बराबर अवसर मिल सके, इसलिए माँ जी ने कहा कि घर में एक छोटी सी वोटिंग रख लेते हैं, ताकि जिसके पास ज्यादा वोट पड़े घर की चाबी उसके हाथ में चली जाए। लेकिन हमारे इस छोटे से इलेक्शन को अखाड़े का मैदान बना दिया सबने मिलकर। तुम्हें पता है कल क्या हुआ?
क्या हुआ भाभी? मुझे तो सच में नहीं पता।
अरे मेरे लाख मना करने के बाद भी तुम्हारे भैया मेरा चुनाव प्रचार करने के लिए पोस्टर बनवा कर लाए थे और लाकर पूरे घर के बाथरूम, छत और सीढ़ियों में चिपकाने लगे। अब वो पोस्टर चिपकाने तुम्हारे बाथरूम में गए तो वहां पर रिंकू ने उन्हें रोक लिया।
अरे अरे भैया, ये क्या कर रहे हैं आप? ये भाभी का पोस्टर मेरे बाथरूम में क्यों लगा रहे हैं? इतना ही शौक है ना आपको पोस्टर लगाने का, तो जाकर अपने बाथरूम में लगाइए। ये बाथरूम मेरा है।
अरे तेरा मेरा क्या होता है, ये घर सबका है। मेरी बीवी चुनाव लड़ रही है, एक बार चाबियां मेरी बीवी के हाथ में आने दे, फिर मैं तुझे बताता हूँ कि बड़े भाई से तमीज से बात कैसे की जाती है। अरे तुझे एक एक रुपए के लिए तरसा ना दिया ना तो मेरा नाम भी सोनू नहीं।
आए बड़े खुशफहमी पालने वाले, किसने कह दिया आपसे कि भाभी वो चुनाव जीतने वाली है? चुनाव मेरी बीवी जीतेगी और उसके बाद पूरे घर की सत्ता मेरी मुट्ठी में होगी। मैंने भी आपको वो किराएदार वाले छोटे से कमरे में ना पहुंचा दिया ना <laughs> तो मेरा नाम भी रिंकू नहीं। अब चलिए फटाफट पोस्टर उठाइए और निकलिए यहाँ से।
हे राम, रिंकू जी ने बड़े भैया से इस तरह से बात की। राम राम राम, मैं तो कभी सपने में भी नहीं सोच सकती जेठ जी के साथ इस तरह बर्ताव करने के बारे में। मैं रिंकू जी की तरफ से आपसे माफ़ी मांगती हूँ। भाभी सच में पागल हो गए हैं सब लोग इलेक्शन के चक्कर में। मैं ना उनसे बात करती हूँ।
अरे नहीं छोटी, ठहर जा, पूरी बात तो सुनती जा। गलती सिर्फ रिंकू की नहीं है, तुम्हारे भैया भी किसी से कम थोड़ी ना है।
अरे तेरे अंदर दम होना तो तू भी अपनी बीवी के पोस्टर छपवा ला और लगा दे पूरे घर में। अरे घर क्या पूरी कॉलोनी में लगवा दे, लेकिन मुझे घर में पोस्टर लगाने से तू रोक नहीं सकता। दम हो तो रोक कर दिखा दे।
और इतना कहकर तुम्हारे भैया तुम्हारे बाथरूम में एक नहीं दो दो पोस्टर चिपका कर आए। पूरे घर का हुलिया बिगाड़ कर रख दिया है उन्होंने। जगह जगह पर पोस्टर लगा रखे। इतना ही नहीं, घर के बाहर कॉलोनी के एंट्रेंस तक पोस्टर लगे हुए हैं। अरे पुलिस वाला कल फाइन लेकर गया है। ऐसे पोस्टर लगाना इलीगल होता है। ऐसे ही कोई भी किसी के पोस्टर छपवा के चिपका नहीं सकता। अरे भाभी, अब समझ में आया कि कल बच्चे आपस में मैं छोटी गैंग का हूँ और मैं बड़ी गैंग का हूँ कहकर क्यों लड़ रहे थे। सिर्फ बड़े नहीं, घर के बच्चे भी दो खेमे में बट गए हैं। जो मुझे सपोर्ट कर रहा है वो खुद को छोटी गैंग का बता रहा है और जो आपको सपोर्ट कर रहा है वो खुद को बड़ी गैंग का बता रहा है। आपस में बातचीत बंद कर दी है सबने। एक दूसरे के दुश्मन बने बैठे और मौका मिलते ही झगड़ने लगते हैं। क्या कहती है छोटी, माँ जी से इस बारे में बात करें? उन्होंने इतने साल इस घर की सत्ता संभाली है। माँ बाबूजी के पास इस प्रॉब्लम का कुछ न कुछ सॉल्यूशन जरूर होगा। ऐसा करते हैं, कल सुबह में माँ बाबूजी के पास चलते हैं। अगली सुबह।
अरे बस करो, तंग आ गए हम तो तुम्हारे इस दिन रात के भजन कीर्तन से। इंसान कितना ही तुम्हारे पास खड़ा होकर बीन बजाता रहे, लेकिन तुम माला लिए बैठी रहती हो। इसीलिए मैं चाहता हूँ छोटी बहू की सरकार बने तो इस घर में कुछ तो परिवर्तन आए, क्योंकि जैसी तुम हो वैसी तुम्हारी बड़ी बहू है। सुबह किसी को समय से नाश्ता मिले ना मिले, लेकिन दो घंटे पूजा करना ज्यादा जरूरी है उसके लिए। और मैं ना अब बिल्कुल उकता गया हूँ तुम सास बहू से।
अरे कैसे आदमी हो तुम, पूजा पाठ करना कब से गलत काम हो गया? ये तो अच्छी बात है ना कि बड़ी बहू सुबह उठकर पूजा करने के बाद ही घर के काम करना शुरू करती है। ये तो अपनी अपनी भक्ति भावना होती है जो तुम्हारे जैसा नास्तिक आदमी कभी समझ नहीं सकता। अरे तुम जैसे खुद हो ना वैसी ही तुम्हारी छोटी बहू है। मुझे तो बस इस बात का डर है कि कहीं गलती से वो जीत गई ना तो इस घर में धर्म ही खतरे में आ जाएगा। ना उसे पूजा पाठ करने का कोई शौक है, ना रीति रिवाज और त्योहार मनाने का। ऐसा थोड़े ना जीवन चलता है। घर के मुखिया का धार्मिक होना भी बहुत जरूरी है, नहीं तो घर के मंदिर में ताला लग जाएगा।
कर दी ना तुमने वही बेवकूफ वाली बात। अरे तुम्हारी तरह दिन भर माला लेकर बैठेंगे तो काम कैसे होगा? खैर तुम्हारे साथ बहस करने का कोई मतलब नहीं है। हमको बस सही जगह वोट देना है, ताकि जो बीता सो बीता, हमारा आने वाला कल तो अच्छा रहे।
अरे छोटी बहू, यहाँ तो माँ बाबूजी भी वही कर रहे हैं जो बाकी सब लोग कर रहे हैं। इलेक्शन आपस में लड़ने के लिए थोड़ी ना होता है। समझ में नहीं आता कैसे इनको समझाए। दुखी मन से दोनों बहुएं वापस हॉल की तरफ आती हैं।
स्वाति, मेरा चाय नाश्ता मेरे रूम में ही लगा देना। मुझे यहाँ बैठकर फालतू लोगों की शक्ल देखने का कोई शौक नहीं है। एक बार सुबह शक्ल देख लो तो पूरा दिन खराब हो जाता है। बेगा, मेरा चाय नाश्ता यहीं हॉल में ही लगाना। मैं ऐसे किसी से डर के भागने वालों में से नहीं हूँ। आंखों में आंखें डालकर सामने बैठकर बात करने वालों में से हूँ। किसी का डर थोड़ी ना पड़ा है। और वैसे भी तीन दिन के अंदर मेरी बीवी घर की मुखिया बनेगी, फिर उसके बाद मैं देखता हूँ कौन मुझे आंखें दिखाता है।
ये कैसी बात कर रहे हो आप बड़े भैया से? इस लहजे में बात की जाती है क्या?
पापा बिल्कुल ठीक कह रहे हैं मम्मी, आपको कुछ पता नहीं। बड़े पापा और ये गट्टू, ये लोग बात करने के लायक ही नहीं है। बस एक बार आप ये इलेक्शन जीत जाओ, उसके बाद इन लोगों की सफाई करेंगे हम घर से। अगर पॉकेट मनी के लिए मोहताज नहीं कर दिया तो मेरा नाम भी गोलू नहीं। मम्मी एक बार ये इलेक्शन जीत जाओ, इसके बाद ना इन गट्टू चिंकी की पूरी पॉकेट मनी कट कर देंगे, तब इनको पता चलेगा हमसे पंगा लेने का मतलब क्या होता है।
मेरे पापा से इस तरह से बात करने की तेरी हिम्मत कैसे हुई गोलू? तू घर से बाहर निकल, मैंने तेरी टांगे ना तोड़ दी तो मेरा नाम चिंकी नहीं।
तू क्या हमारा पॉकेट मनी कट करवाएगा? ये इलेक्शन मेरी मम्मी जीतेगी और उसके बाद तुम्हारा बोरिया बिस्तर बनवाऊंगा और इस घर से बाहर फिकवा दूंगा। <laughs> अब दादी का जमाना गया कि सबको सब कुछ बराबर बराबर मिलेगा, अब मेरी मम्मी का जमाना आएगा।
पूरे परिवार को दो खेमों में बंटता देख मेघा और स्वाति बहुत दुखी थी। उस समय तो वो किसी तरह मामला शांत करवा देते हैं, उसके बाद अकेले में छत पर एक दूसरे से मिलती हैं। भाभी, मैंने कभी सपने में भी नहीं सोचा था कि हमारे घर में एक इलेक्शन के लिए सब इतना नीचे गिर जाएंगे। अरे मुझे तो खुद ये सोचकर शर्म आ रही है कि क्या मैंने ये संस्कार देकर अपने बेटे को बड़ा किया है। अरे तू अपना दिल क्यों दुखी कर रही है छोटी? मेरे गट्टू और चिंकी ने कौन सा मेरा नाम रोशन कर दिया? उन दोनों ने भी तो बदतमीजी करने में कोई कसर नहीं छोड़ी। और ये लोग तो ऐसे बात कर रहे हैं जैसे इलेक्शन ना हुआ जाने क्या हो गया। एक इलेक्शन जीतने के लिए ये अपना रिश्ता, संस्कार, मान मर्यादा सब भूल गए। और बच्चों की क्या बात करें, बच्चों के बाप और सबकी यही हालत है। हर कोई एक दूसरे का मुंह नोचने को तैयार है। भाभी, अगर ये सब करवा कर मुझे इस घर की सत्ता मिले ना तो मुझे नहीं चाहिए। ये चाबियां आप रख लीजिए, लेकिन मुझे घर का माहौल पहले जैसा चाहिए, जब सब एक दूसरे की चिंता करते थे, एक दूसरे के सुख दुख में काम आते थे, एक दूसरे के विचारों की और भावनाओं की कदर करते थे। अरे मैं क्या करूंगी ऐसी चाबियों का? मुझे राजा बनने का कोई शौक नहीं है। मैं अपनी इच्छा से अपना नामांकन वापस लेती हूँ। आज से आप इस घर की मुखिया हुई। छोटी, जो बात तेरे मन में आई है ना, बिल्कुल वही बात मेरे भी मन में है। मुझे भी इस घर का मुखिया बनने की या इलेक्शन जीतने की इच्छा खत्म हो गई है।
अगर मुझे ये पता होता ना कि हमारे इलेक्शन में खड़े होने से हमारे घर के बच्चे, बूढ़े सब इस तरह एक दूसरे के खून के प्यासे हो जाएंगे, तो मैं ये इलेक्शन में कभी खड़ी ही ना होती। मैं भी अपना नामांकन वापस ले लेती हूँ। मुझे भी घर का मुखिया बनने का कोई शौक नहीं है। अगले दिन चुनाव था। अपनी अपनी कॉलर टाइट करते हुए घर के सभी सदस्य वोट करने के लिए हॉल में इकट्ठा हो गए थे। माँ जी, इस चुनाव में खड़े होने के बाद मुझे समझ में आया कि सत्ता कुछ भी करवा सकती है। अरे हमारे इतने अच्छे परिवार के बीच में जहर घोल दिया इस इलेक्शन ने। तो मैंने बहुत सोच समझ कर ये निर्णय लिया है कि मुझे इस इलेक्शन में खड़ा नहीं होना। भाभी बिल्कुल ठीक कह रही है, मुझे भी ऐसा इलेक्शन नहीं चाहिए जिसमें हमारे घर की एकता ही दांव पर लग जाए। हम दोनों ही अपना अपना नामांकन वापस लेते हैं और आप सभी परिवार वालों से हाथ जोड़कर ये विनती करते हैं कि इलेक्शन का मतलब आपसे रिश्ते खराब करना नहीं होता। आप सभी अपने अपने वोट की पावर इस्तेमाल करने के लिए स्वतंत्र हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप एक दूसरे के साथ अभद्र व्यवहार करने लग जाए। ऐसा हो सकता है कि दो लोगों के राजनीतिक विचार अलग अलग हो, लेकिन ऐसा होने से वो आपका दुश्मन नहीं बन जाता। हार और जीत तो बाद की बातें हैं, सबसे ज़रूरी है परिवार की एकता। चुनाव कोई भी हो, आपसी भाईचारा और प्रेम को बनाए रखें और एक दूसरे के विचारों का सम्मान करें। दोनों देवरानी जेठानी की बात सुनकर परिवार में सभी लोग शर्मिंदा थे। उन सभी को अपनी अपनी गलती समझ में आ गई थी और सभी ने एक दूसरे से माफी मांगकर आगे से कभी भी ऐसा व्यवहार ना करने की कसम खा ली थी। सास निर्मला की बहुत समझाने के बाद आखिरकार घर में चुनाव होता है और सभी की सहमति से बड़ी बहू को घर का अगला मुखिया चुन लिया जाता है। लेकिन इस बार घर में कोई कलह, कलेश और मनमुटाव नहीं था। सभी ने इस फैसले का पूरे दिल से स्वागत किया और बड़ी बहू के जीतने की खुशियां भी मनाई।